हेलो एन वेलकम टू दे चैनल नेचुरल योगा फीजियो सर्मेसी फ्रेंड्स उपवास चिकिस्था प्रकृतिक चिकिस्था का एक बहुत बड़ा अंग है जिसे प्रकृतिक चिकिस्था में सरीर सुधी का बहुत बड़ा साधन माना जाता है फ्रेंड्स इस वीडियो में हम देखेंगे कि उपवास चिकिस्टा क्या है यह कैसे रोगों को दूर करता है और प्रकृतिक चिकिस्टा में उपवास कितने प्रकार के होते हैं तथा उपवास के दोरान क्या क्या खाना पिना चाहिए तो आए फ्रेंड्स वीडियो को सुरू करते हैं उपवास का अर्थ है शरीर में पाचन संस्था को पूर्ड विश्राम देना हम हर रोज अपना पेट दिन भर में दो-तिन बार भर लिया करते हैं जिससे पाचन संस्था हमेशा काम में लगा रहता है पाचन संस्था के लगातार काम करते रहने से सरीर में बिजातिय द्रवी यानि की टॉक्सिंस इकठा हो जाते हैं जिसको रिमूव करना बहुत ही जरूरी होता है प्रकृतिक चिकित्सा के अनुसार उपवास के कड़े नियमों का पालन करके बोडी से टॉक्सिंस को बाहर निकाला जा सकता है हमारे भारत वर्ष में आदी काल से उपवास का बहुत ही अधिक महत्वरहा है यहां तक की धार्मिक पुस्तकों में भी उपवास को सरीर और मन की पवित्रता का एक साधन माना गया है उपवास एक प्रकृतिक इस्थिती है, प्रकृति की मांग है इसलिए पसू पक्षी आदी सभी ये धारियों को उपवास की जरूरत पड़ती है प्रकृतिक चिकित्सा के अनुसार जब पसू बीमार पड़ते हैं तो अच्छे से अच्छे चारे की तरफ देखते भी नहीं है इसका कारण यह बताया गया है कि रोग के अवस्था में कुछ भी खाना बीश के समान होता है तथा उपवास करना अवसधी के समान होता है प्रकृतिक चिकित्सा में तीवर रोग का कारण विजातिय दरब्यों को माना जाता है इसलिए रोग होने पर रोग के कारण विजातिय द्रव्यों को दूर करने का उपवास एक प्रबल साधन माना जाता है ऐसा माना जाता है कि उपवास काल में सरीर की सारी की सारी जीवनी सक्ती केवल और केवल रोग को दूर करने में लग जाती है और उसे दूर करके ही दम लेती है यहाँ पर एक बात समझने योगी यह है कि उपवास सरीर में कोई नवीन सक्ती का परदान नहीं करता है बलकि सरीर से विजाती द्रवियों को निकाल कर सरीर को अपना सक्ती वापिस करता है जिससे सरीर निरोग और सक्तिसाली बन जाता है यहाँ पर एक बात असपश्ट है कि जिसके सरीर में बिजाती द्रव यानि कि टॉक्सिंस नहीं है उन्हें उपवास करने की बिलकुल भी जुरुत नहीं है लेकिन कभी-कभी छोटा उपवास कर लेने से स्वास्तिसदय एक सा बना रहता है उपवास के दोरान सरीर संचित पदार्थों को यूज में लाता है उपवास से सरीर के सारे टॉक्सिंस दूर हो जाते हैं और साथी साथ मन और आत्मा का भी सुध्धी होता है उपवास सारीरिक मानसिक और आध्यात्मिक सक्षता का साधन है लेकिन इसका पूरा-पूरा लाफ वही उठा सकता है जिने उपवास कला का पूर्ड ग्यान हो उपवास के प्रकार के अगर हम बात करें तो यह कई तरह का होता है जिसमें सबसे पहला नमबर आता है प्रातह कालीन उपवास का प्रातह कालीन उपवास सबसे आसान उपवास होता है इसमें केवल सुबह का नास्ता छोड़ देना होता है और दिन में केवल दो बार भोजन करना होता है उसके बाद नमबर आता है सायम कालीन उपवास का जिसको अर्धुपवास या एक समय का उपवास कहते हैं इसमें केवल रात का भोजन नहीं करना होता है और दिन में केवल एक बार ही भोजन करना होता है उसके बाद नमबर आता है एका हारो पुवास का इसमें एक बार में एक ही चीज खाना होता है जैसे कि सुबह को यदि रोटी खाया तो साम को केवल सैलेड खाते हैं दूसरे दिन फिर सुबह को एक प्रकार का कोई फल खाया तो साम को केवल दूद आजी पीते हैं उसके बद नमबर आता है फलो प्वास का इसमें कुछ दिनों तक केवल रस्दार फलो या सागभाजी दुध उपवास कहलाता है इस उपवास में स्वस्त गाय के दूध का उपयोग करना चाहिए उसके बाद मठो पवास होता है जिसको मठ्छा कल्प भी कहते हैं पाचन सकती यदि निर्बल हो तो दुध उपवास की जगह मठ्छा कल्प करना बहुत ही उचित होता है इस तो अधिक लाब मिलता है उसके बाद नंबर आता है पूड़ पवास का जिसमें किसी भी तरह का अन्न या फल का उपयोग नहीं करना होता है इसमें केवल और केवल जल पे उपवास रहा जाता है उसके बाद नंबर आता है सापताहिक उपवास का इसमें सपताह में केवल एक दिन पूर्ड उपवास रहा जा सकता है इस तरह का उपवास ओफिसियल लोगों के लिए बड़ा ही लवकारी होता है इस उपवास से अरुची मिठती है सिर्दर्द सुस्ती और अन्य सारीरिक और मांसिक व्याधिया दूर होती है उसके बाद नंबर आता है लगू नहीं होता है इसमें 21 से लेकर 50-60 दिन तक लगातार पूर्ड उपवास चलता रहता है इस तरह के उपवास तभी भंग किये जाते हैं जब स्वभाविक भूग लगने लगता है या फिर सरीर से सारे बिजातिय पदार्थ पाहर निकल जाते हैं उपवास जब सारीरिक द्र करतिक चिकित्सक से सलाह मसारा कर लेना चाहिए वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सस्क्राइब करिए